ओ माझी रे संग चल मेरे, नदिया पुकारे मेरा नाम। नदिया चले तोड़ के सरहदें, चलते ही रहना उसका काम। बहता पानी न कोई ठिकाना, उसका न कोई सहारा। मेरा भरोसा अब नदिया के धारा, लहरों के आगे है किनारा। माझी भी मैं हूँ और नैया भी मैं, जीवन समंदर में पतवार मैं। माझी भी मैं हूँ और नैया भी मैं, जीवन समंदर में पतवार। माझी माझी रे। हाय दोस्तों, मैं Amarabha Banerjee, singer, songwriter and lead vocalist of band Ehsaas. Corona के लॉकडाउन के दौरान आ, हम सब अपने अपने घर में बंद हैं और शायद फोरसीएबल फ्यूचर तक आ, अपने घर पे बंद रहेंगे। इसी दौरान जब घर पे मैं, मेरे दोस्त, मेरे बैंडमेट्स और आप सब जब घर पे बंद हैं, अकेले हैं, सारे काम अकेले कर रहे हैं, कोई अपने फैमिली के साथ है, मेरे जैसा आदमी, मेरे जैसा आर्टिस्ट या फिर कुछ भी कह लीजिए कॉमन मैन, अगर घर पे अकेला बंद है तो उसके दिमाग में कई ख़यालात आते हैं, कई चीज़ें उसके दिमाग को छू जाती हैं। सबसे बड़ा चीज़ है इनसिक्योरिटी कि कल क्या होने वाला है, आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, कहीं मेरे फैमिली के लोगों को या फिर मेरे चाहने वालों को कुछ हो ना जाए। क्योंकि ज़िंदगी में सबसे ज़रूरी अब अगर कुछ महसूस हो रहा है तो वो अपने हैं, सपने नहीं। ये मैं कह रहा हूँ, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ मैं।
इस पाँच महीने या छः महीने जितना भी ड्यूरेशन है, इस दौरान हम सब म्यूजिशियंस, आर्टिस्ट्स, सब लोगों के लिए बहुत बहुत कठिन परिस्थिति है, कठिन सिचुएशन है। काम आप सबको पता है हम लोगों के लिए जनरेट नहीं हो पा रहा है। ऑफ कोर्स आर्टिस्ट रूट हमारे साथ हैं और हमारी हौसला अफजाई किए जा रहे हैं वो, लेकिन कहीं ना कहीं जैसे मैंने कहा, जब हम अकेले रहते हैं घर पे खुद के साथ, तो समझ में आता है कि ज़िंदगी काफ़ी मुश्किल है और ये मुश्किलें ज़िंदगी में आएंगी और कोई ऐसा बटन नहीं है जिसको दबाने से ज़िंदगी की सारी तकलीफ एक झटके में चली जाए, या तो कोई ऐसा सल्यूशन भी नहीं है कि आज एक प्रॉब्लम चला गया मतलब कल वो वापस नहीं आएगा या कल वो किसी नए वर्जन में, नए रूप में, नए अवतार में वापस नहीं आएगा। ऐसी कोई गारंटी ज़िंदगी नहीं देती हमें। और ये सबसे बड़ी सीख मुझे मिली है इस लॉकडाउन के दौरान कि do not take anything for granted. Sir पे छत मिला है, I should not take it for granted. और मुझे इस बात के लिए अंदर से एक पॉजिटिविटी महसूस हुई है इस इस दौरान। बहुत सारे काम ना मिलने के बीच में बहुत सारी जगह से काम मिले भी हैं, उसके लिए पॉजिटिविटी महसूस हुई है, उसके लिए ग्रैटिट्यूड फील हुआ है। ये जो फीलिंग है, ये पॉजिटिविटी है, ये कहीं ना कहीं रेसिप्रोकेशन है। रेसिप्रोकेशन टू what, अगर आप पूछेंगे, मेरे हिसाब से ये रेसिप्रोकेशन है उस एनर्जी का जो यूनिवर्स आपको दे रहा है in the form of an opportunity to survive. Universe ने मुझे और आपको, जिन जो भी लोग यहाँ पे आज वीडियो देख रहे हैं, आ, उन सबको ये सर्वाइव करने का अपॉर्चुनिटी दिया है कोरोना वायरस के दौरान। उन सब से मेरा ये रिक्वेस्ट है कि ज़िंदगी डेफिनेटली एक गिफ्ट है। अभी लग रहा होगा ये क्या घटिया गिफ्ट है, लग रहा होगा, लेकिन आप सोच के देखिए, बहुत सारे अनफॉर्चुनेट लोग ऐसे भी हैं जिनको हमें जितना मिला है उसका एक परसेंट भी नहीं मिला है। वो क्या कर रहे होंगे? एक पॉजिटिव फीलिंग हमारी तरफ से भी ज़िंदगी की तरफ होनी, आ, अगर हम लोग होनी चाहिए बोलना गलत है, क्योंकि जिसके दिमाग में ये नहीं है वो अचानक इसको जनरेट नहीं कर पाएगा। ये कल्टीवेट करने की बात है। और इसके लिए मैंने क्या किया, मैंने अपने आसपास के चीज़ों को ऑब्जर्व करना शुरू किया, सबके साथ जो मेरे पास रहते हैं, जो मेरे साथ नहीं रहते मगर जो मेरे पास रहते हैं, जो मेरे इमीडिएट एनवायरनमेंट है, उन सब के साथ इंटरेक्ट करना शुरू किया।
And I started taking less stress. जैसे कल क्या होगा, कल कुछ होगा या नहीं, कल किसने देखा है। कुछ ऐसी चीज़ें भी हो सकती हैं जो अच्छी हों, कुछ ऐसी चीज़ें भी हो सकती हैं जो बुरी हों। सोच के क्या कर लेंगे आप और मैं, कोई पावर तो है नहीं कि बदल लेंगे, तो सोच के क्या कर लेंगे। और अगर बुरा सोच आता है और अगर दिल में ऐसा खौफ पैदा होता है कि मैं तो अकेला रह गया, या मेरा तो करियर बर्बाद हो गया, या कोई मुझे छोड़ के चला गया, ऐसी जो ऐसे जो चीज़ें हैं दिमाग में आती हैं, तो एक मिनट के लिए सोच के देखिएगा, अपने आप को बोल के देखिएगा कि what is the worst that can happen in a certain situation. सबसे ख़राब चीज़ क्या हो सकती है। आप रियलाइज़ करेंगे कि वो ख़राब चीज़ आपके साथ नहीं हुई है। आप रियलाइज़ करेंगे मैंने किया है, I have realise that, तभी मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ। और इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि बुकिश होगा, क्लिशेड होगा, लेकिन बात सही है, बात सच है। कितना ही अंधेरा हो, हर सिचुएशन में कितना ही डार्कनेस हो, कहीं ना कहीं लाइट होगा। वो ढूंढना हमारी जिम्मेदारी है। वो हम तभी कर पाएंगे जब हम हमारे दिमाग को ओपन रखें, हम हमारे दिमाग को बहुत सारे चीज़ों से फ्री रखें, जैसे stress, unnecessary pressure, social pressure, इन सारी चीज़ों से दूर रखें। और मे बी अपना हॉबी, अपने स्किल्स को फोकस, स्किल्स पे फोकस करें और अपने लिए एक बेहतर कल बनाने की कोशिश करें। दूसरों के बारे में छोड़ दीजिए, खुद के लिए बेहतर कल बनाइए जिसमें शांति हो, जिसमें पीस हो। आप देखिएगा आपके आसपास का जो एनवायरनमेंट है वो अपने आप बदल चुका होगा। यही मेरा मैसेज है 10th September World Suicide Prevention Day में सबके लिए यही मैसेज है, हिम्मत मत हारिए, हिम्मत मत हारिए।